solar plant kaise lagaye जाते हैं, इसका यह पार्ट नंबर सिक्स है। और इसमें हम आपको बताने वाले हैं कि जो सोलर मॉड्यूल्स होते हैं, जो सोलर प्लेटें होती हैं, उसको structure में कैसे लगाया जाता है, कैसे Mount किया जाता है। और इसमें हम आपको सब कुछ बताएंगे कि इसको कैसे सावधानी से लगाना चाहिए जिससे जो हमारा मॉड्यूल है वो डैमेज ना हो। तो यही हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो सब कुछ जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे हमारी जो आगे वाली वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों आज हम आपको एक मॉड्यूल कनेक्ट करके दिखाने वाले हैं structure में, और इसी प्रकार से सारे मॉड्यूल को लगाया जाता है, सबकी एक ही जैसी कंडीशन होती है। तो देखिए जो ये परलिंग है उसमें होल होते हैं मॉड्यूल कसने के लिए। तो देखिए चारों साइड हमारे चारों जो दोनों परलिन हैं, दो ऊपर होल होंगे, दो नीचे होंगे। इसी प्रकार से हमारे सभी जगह होल होते हैं। तो हमें जो मॉड्यूल है उसको वहाँ पर फिक्स करना होता है और नट बोल्ट से कस देना होता है। तो ये जो मॉड्यूल है वो हमारा 36 बोल्ट का है और इसके जो वाटेज है वो 300 वाटेज का है और इसकी जो लंबाई है वो 2 मीटर है और जो चौड़ाई है वो इसकी 1 मीटर है। तो हमें इसी हिसाब से structure को डिज़ाइन किया जाता है जिससे जो हमारे मॉड्यूल है वो फिक्स हो जाए। तो देखिए यहाँ पर हमें बहुत ही सावधानी से इसको structure पर रखना होगा। तो इस प्रकार से सावधानी से रख लेंगे जिससे हमारा जो मॉड्यूल है वो डैमेज ना हो। फिर रखने के बाद देखा जाता है कि हमारा जो structure है उसका जो होल है वो हमारे मॉड्यूल के कौन से होल में मैच कर रहा है। इसमें हमारे जो मॉड्यूल होता है उसमें दो होल होते हैं ऊपर नीचे, तो जिसमें हमारा मैच कर जाए दोनों साइड तो उसको हमें देखना होता है। तो इसको देखिए जो मॉड्यूल है उसमें दो होल हैं। तो सबसे पहले क्या करना होगा, सिक्स स्क्वायर एम एम का इसमें नट लगता है, तो हमें उस बोल्ट को उसमें पहले मॉड्यूल में डालना होगा और मॉड्यूल में डालने के बाद फिर जो हमारा परलिन लगी हुई है परलिन के उसमें जो होल है उसमें डाल देना होगा। तो इसी प्रकार से हमें जो चारों साइड जो बोल्ट हैं हमें चारों बोल्टों को डाल लेना होगा। उसके बाद ही हम इसको कसेंगे, इससे पहले नहीं कसेंगे जब तक हमारे चारों बोल्ट उसमें आ ना जाए। तो देखिए यहाँ पर हमने ये भी बोल्ट डाल लिया है नीचे की साइड और इस साइड भी बोल्ट को डाल लिया है और इसी प्रकार से हम जो ऊपर है लास्ट में वो भी बोल्ट को वहाँ पर फिक्स कर लिया है। तो देखिए इस प्रकार से बोल्ट जब डाल लेंगे उसके बाद हम उसको कसेंगे। तो इसके बाद सभी जगह हमें नट को लगाना होगा। इसके बाद तो सभी जगह नट लगाएंगे तो इसमें बासर का उपयोग ज़रूर करेंगे, यूज़ करेंगे। तो दोनों प्लेन बासर भी यूज़ करेंगे और जो स्प्रिंग बासर होता है उसको भी यूज़ करेंगे, जिससे इसमें टाइटनेस अच्छे से आ जाए, ये बिल्कुल फिक्स हो जाए। तो यहाँ पर दोनों में हम बासर का यूज़ करेंगे और जितने भी हमारे जो स्क्रू लगते हैं वहाँ पर हमें दोनों प्रकार के बासर का यूज़ करना है, प्लेन बासर का भी और स्प्रिंग बासर का भी।
तो इस प्रकार से जब इसको हम नट को चढ़ा लेंगे इस पर, तो इसके बाद हमें इसको सभी नट को अच्छे से कसना होगा कि ये बिल्कुल भी लूज़ ना रहे, सभी को अच्छे से कसना होगा। जैसे कभी तूफान भी आता है तो प्रेशर पड़ता है, जो हवा भरती है नीचे की साइड, तो उससे ये बिल्कुल भी हिले डुले ना, तो इसके लिए हमें स्पैनर से इसे अच्छे से कसना होगा। तो इसके लिए हम दोनों स्पैनर का यूज़ करेंगे। जो प्लेन स्पैनर होता है तो उसको हम ऊपर नट को फंसा लेंगे और यहाँ से जो हमारा रिंग बास रिंग जो स्पैनर है इससे हम इसको अच्छे से टाइट करेंगे। तो टाइट बिल्कुल अच्छे से करना होगा, बिल्कुल भी इसे लूज़ नहीं रहने देना होगा। तो यहाँ पर देखिए हमने इसको अच्छे से टाइट कर लिया है। और तो इसी प्रकार से जो हमारे चारों स्क्रू हैं उसको हमें टाइट करना है और सेम यही कंडीशन होती है, सभी मॉड्यूल्स को हमें इसी प्रकार से लगाना होता है। और जो ऊपर की साइड जो मॉड्यूल लगाते हैं उसका जो कनेक्शन बॉक्स होता है जो बाहर निकलते हैं उसको नीचे की साइड रखना चाहिए, और जो नीचे की साइड हमारा मॉड्यूल लगा हुआ है उसका जो कनेक्शन बॉक्स है वो ऊपर की साइड रखना चाहिए, जिससे जो इसके कनेक्शन है वो पास पास हो जाएं। तो देखिए यह हमने यहाँ पर जो ऊपर वाला मॉड्यूल है उसके नीचे की साइड रखे हैं और जो नीचे वाला है उसके ऊपर की साइड कनेक्शन बॉक्स को रखा है। और इसके बाद हम इसी प्रकार से सारे मॉड्यूल्स हमें स्ट्रक्चर में लगाना होता है। और यहाँ पर एक स्ट्रिंग में हमारे 20 मॉड्यूल कनेक्ट हो रहे हैं। तो एक स्ट्रिंग जो है वो कुछ टाइम बाद जो गैप है देखिए वहाँ पर, ये हमारी एक स्ट्रिंग है। तो इस प्रकार से स्ट्रिंग बाय स्ट्रिंग हमें सभी मॉड्यूल्स को कनेक्ट करना होता है। तो हम सभी मॉड्यूल्स को इस प्रकार से कनेक्ट कर लेते हैं।